नेता जी के नाम से जाने जाने वाले नेता दिवंगत मुलायम सिंग यादव के आज पुनेतिती है मुलायम सिंग की पहली पुनेतिती पर शद्धांचली अर्पित करने के लिए पूर्व सीम और सपा के अध्यक शकलेश यादव से पहुचे अखिलीश यादव के साथ चाचा शिफपाल यादव भी मौजूद रहे इसके साथ ही अखिलीश यादव ने अपनी सोशल मीडिया अकाउंट पर एक पोस्ट पिरा रहा इसके साथ ही यूपी के सीयम योगी आदितनाद सहीद कौंग्रिस ने भी मुलायम सिंग को शद्धा सुमन अपित किए समादबादी पार्टी के सरस्थापक और यूपी के पुर्व सीयम मुलायम सिंग के बिमारी के कारण पिछले साल लिधन हो गया था मुलायम सिंग यादव राजनीती के मजह वे खिलाडी थे मुलायम सिंग को उनके चाहने वाले धर्ती पुत्र के नाम से पकारते थे तो आए जानते हैं क्यों कहा जाता है मुलायम सिंग यादव को धर्ती पुत्र पहलवानी तक सिवेत नहीं रखना चाहती थी बात 1962 की है जब मुलायम सिंग कुष्टी प्रत्योगिता में भाग लेने के लिए पहुंचे थी मुलायम के पहलवानी के कौशल ने वहां मौझूदा चौधरी नत्थु सिंग यादव को काफी प्रभावित किया और जिसके बा मुलायम सिंग अपने गुरों के उमीद पर खरे तुरे और चुनाव में जीता असल की यहां तकी सी सीट से साथ पार विधान सभा का चुनाव जीता था मुलायम सिंग अदव ने राजनीती में कदम रखने के बाद समाज में मौझूदा बराईयों को दूर करने पर ध्यान दिया चाहे चुवा चूथ हो या फिर जाती प्रता की बात उन्होंने हमेशा इसका विरूद किया बताया जाता है कि अपने इसी प्रियास की तहट सेफ़ई में छोटे भाई की शादी में उन्होंने वालमी के और दली समाज के लोगों को घर पर दावत दी थी उन्होंने पिश्री और उन्सूचित जातियों के लिए भी काम किया मज़ूर वर के हितों के लिए आवाज उठाई और यही वज़ा थी कि मुलायम सिंग को उनके चाहने वाले उन्हें धर्ति पुत्र कहा करते थे